कल 16 साल की एक नाबालिग बच्ची का माइनर का मर्डर कर दिया गया। 40 बार चाकू घोपे गए 40 बार चाकू मारे गए उसके दोस्त द्वारा, जिसका नाम साहिल था। और ये दिल्ली का केस है। मैंने जस्ट अभी ये वीडियो देखी, ये वीडियो देखकर मेरी रूह कांप गई कि ऐसे हैवान इस दुनिया में जिंदा हैं, ऐसे हैवान वो लड़की को चाकू मारता गया। सीसीटीवी फुटेज है, मैं अटैच नहीं कर पाऊंगा, आपकी रूह कांप जाएगी। 40 बार उस व्यक्ति ने उस लड़की को मारा, उस लड़के ने, वो दरिंदे ने। और हैरान कर देने वाली बात है कि आसपास जो लोग थे वहां पर, वहां पर महिलाएं भी जा रही थी, आप वीडियो में देखेंगे वहां पर और लोग भी जा रहे थे, एक आदमी ने भी हिम्मत नहीं करी उसे रोकने की। बहुत ही शर्मसार कर देने वाली घटना है। एक आदमी स्ट्रांग है या दस आदमी स्ट्रांग है, मुझे तो ये नहीं समझ आता कि लोगों को इंसानियत लोगों में भी खत्म हो गई है। वो जो साहिल है जिसने इतना बड़ा, इतना दरिंदों वाला काम किया है, ऐसे व्यक्ति को तो फांसी होनी चाहिए। लेकिन जो आसपास लोग थे, वीडियो मैंने देखा, वो लड़की को बचाने ही नहीं आए, लड़की तड़पती रही, चीखे मारती रही, लेकिन उन्होंने हेल्प नहीं करी। और साहिल ने 40 बार चाकू मारने के बाद भी उस लड़की के ऊपर पत्थर मारे, जब वो अधमरी हालत में, सिर पर पत्थर फेंके पांच दस बार। इतना बड़ा क्राइम हुआ है दिल्ली में, ऐसा दरिंदा आ कहाँ से रहे हैं, मेरे को ये नहीं समझ आया। और दिल्ली में कोई सेफ्टी का कुछ नहीं है। मैं आप सभी जो ये मेरी वीडियो देख रहे हैं, अपने बच्चों को समझाओ, ये जो ऐसे लड़के हैं, कोई शक्ल पे नहीं लिखवा के आया होता कि वो कैसा होगा, ठीक है। लेकिन पहले के ज़माने में क्या होता था, लड़की अगर किसी से फ्रेंडशिप करती थी, वो स्कूल, कॉलेज, आस पड़ोस का दोस्त, रिश्तेदार, जानकारी में होता था, ठीक है, उसके परिवार के बारे में पता होता था। जब से सोशल मीडिया का टाइम आया है, तब से लड़कियां किसी से बात नहीं करती, ना उन्हें उनके परिवार का पता होता है, ना उस व्यक्ति का पता होता है। मैं हाथ जोड़ता हूँ, हर रोज केसेस आ रहे हैं ऐसे। जो ये मैसेज देख रहे हैं, अपने दिमाग में डालो, अपने बच्चों को समझाओ, उनको भेजो। फ्रेंडशिप सिर्फ और सिर्फ उनका परिवार, बंदे का पीछे इतिहास क्या है, बैकग्राउंड क्या है, उसके बगैर किसी से दोस्ती मत करो। आजकल का टाइम बहुत गंदा आ चुका है, प्लीज सेफ रहो। मैं हर लड़की को हाथ जोड़कर ये विनती करता हूँ।